आज की हमारी लाइफ डिजिटल उपकरणों के बहुत ज़्यादा इस्तेमाल पर निर्भर हो गई है। ये हमारे काम तो आसान बनाते हैं, लेकिन इसके साथ जो एक समस्या है वो है आँखों के कमज़ोर होने की। दरअसल डिजिटल उपकरणों के बहुत ज़्यादा इस्तेमाल और बहुत अधिक लाइट के संपर्क में आने से आँखों में तनाव पड़ता है, जिसके चलते आँखों की रोशनी काफ़ी कमज़ोर हो रही है। इसके अलावा हमारी डाइट भी एक कारण है। असल में हमारे शरीर को जैसे हेल्दी रखने के लिए पोषण से भरपूर चीज़ों को डाइट में शामिल करने की ज़रूरत होती है, ठीक उसी तरह पोषण से भरपूर चीज़ें हमारी आँखों को हेल्दी रखने में भी मददगार हैं। अगर आप भी अपने कमज़ोर आँखों की समस्या से परेशान हैं और आँखों को हेल्दी रखना चाहते हैं तो आप इस जड़ी बूटी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आँखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए आप मोरिंगा के पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। मोरिंगा के पौधे के कई नाम हैं, जैसे चमत्कारी पेड़, बेन तेल का पेड़, सहजन का पेड़ आदि। मोरिंगा को औषधीय गुणों से भरपूर माना जाता है। आपको बता दें कि मोरिंगा एंटीऑक्सीडेंट, कैल्शियम और मैग्नीशियम से भरपूर है, जो आँखों की रोशनी को बढ़ाने में मददगार हैं। मोरिंगा रेटिना वाहिकाओं के फैलाव, कोशिका झिल्ली को मोटा करने और रेटिना की शिथिलता को रोक सकता है। मोरिंगा का स्वाद काफ़ी कड़वा होता है। इसमें थोड़ी कड़वाहट और घास जैसा स्वाद होता है, इसलिए अगर आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं तो आप इसमें शहद और नींबू का रस ऐड कर सकते हैं। मोरिंगा के पाउडर को पानी में मिलाकर पीने से आँखों की रोशनी बढ़ाने के साथ शरीर को कई अन्य फ़ायदे मिल सकते हैं। चलिए चलते चलते मोरिंगा कितनी मात्रा में लेनी चाहिए और कैसे लेनी चाहिए बताते हैं आपको। आप गर्म पानी में एक या दो चम्मच मोरिंगा पाउडर मिलाकर पी सकते हैं। इसे स्मूदी में भी मिलाया जा सकता है। आप इसकी चाय भी बना सकते हैं। कैसे बनाएं मोरिंगा टी? पानी में एक या दो चम्मच मोरिंगा पाउडर या ताज़ा आधा कप मोरिंगा के पत्ते उबालें, इसे ठंडा होने दें और चाय की तरह पी लें। जहां मोरिंगा के इतने सारे फ़ायदे हैं, वहीं इसके कुछ नुकसान भी हैं। गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए मोरिंगा पाउडर नुकसानदायक हो सकता है। बहुत ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन करने से कई गंभीर नुकसान होने की संभावना रहती है। इसलिए किसी भी बीमारी या समस्या में मोरिंगा पाउडर का सेवन करने से पहले आपको डॉक्टर या आयुर्वेदाचार्य से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। आज के विषय में बस इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। हमारी आने वाली वीडियो को देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अब इजाज़त दीजिए, आगे किसी नए विषय के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। भगवान धन्वंतरी जी आपको सदा स्वस्थ रखें।